हेलो गाइस, चौहान क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आज की मेरी वीडियो का जो टॉपिक है comparative politics के ऊपर मैंने बनाया हुआ है। जो ग्रेजुएशन politicalscience से कंप्लीट करने जा रहे हैं या वो चाहते हैं कि हम ग्रेजुएशन में एक politicalscience सब्जेक्ट रखें, वो सेकेंड ईयर के लिए अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे कंपैरेटिव पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और सेकेंड ईयर के लिए नहीं है बल्कि हमारी जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं जैसे यूपीएससी वगैरह में हम मेन सब्जेक्ट politicalscience को रखते हैं, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये सब पढ़ना हमारे लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी, कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे बात करें comparative politics की, तो comparative politics यानी कि तुलनात्मक शासन, एक तुलनात्मक अध्ययन किसका, जो अदर कंट्री के जो भी कॉन्स्टिट्यूशन हैं। तो हमने यहाँ पे रखा हुआ है यूके यानी कि यूनाइटेड किंगडम का जो Constitution है उसके कुछ फैक्ट मैं अपनी वीडियो में लेके आई हूँ। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं यूनाइटेड किंगडम की, तो यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड से, स्कॉटलैंड से, वेल्स और नॉर्थर्न आयरलैंड, ये सारे के सारे जितने भी आइलैंड है इनसे मिल करके यूनाइटेड किंगडम बना हुआ है, जिसको यूके बोलते हैं आप लोग। उसके साथ साथ ये शेक्सपियर का बर्थ प्लेस भी माना जाता है। और साथ साथ में जो इंग्लैंड है, अगर मैं बात करूँ लंदन की, तो ये ग्लोबली यहाँ पे इन्फ्लुएंटल है, सेंटर ऑफ फाइनेंस और कल्चर, यानी कि फाइनेंस और कल्चर का एक सेंटर पॉइंट माना जाता है। उसके साथ साथ ही यहाँ पे कुछ सेंचुरीज ओल्ड यानी कि बहुत पुरानी सेंचुरीज की कुछ यूनिवर्सिटी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है, जैसे ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज जैसी यूनिवर्सिटी। फिर बात करते हैं कि यूके कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट कब हुआ था। यूके कॉन्स्टिट्यूशन की स्टार्टिंग जो थी वो 1800 से स्टार्ट हो चुका था। जैसे इसमें जो इंग्लैंड है, स्कॉटलैंड है, वेल्स है, आयरलैंड है, वो फुली वहाँ पे फॉर्म थे उस समय में। एक लॉन्ग टाइम के साथ साथ यहाँ पे Constitution को इसमें बनाया गया है, एक लॉन्ग पीरियड यानी कि बहुत लंबा टाइम इसमें लगा हुआ है। इसके साथ साथ ही नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं Constitution के कुछ तीन पर्पस उन्होंने रखे थे कि जो Constitution है उनके कौन से तीन मेन फंक्शंस थे यहाँ पे, जैसे नेशनल गवर्नमेंट को क्रिएट करना, चाहे वो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव है, और साथ साथ जुडिशल ब्रांच को वहाँ पे सिस्टम में उसको ऐड करते हुए चलना एक बैलेंस के आधार पर। और जो यहाँ पे जो पावर्स है वो डिवाइड की गई है फेडरल गवर्नमेंट में और स्टेट में, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम। बात करें मैग्ना कोर्टा की, तो मैग्ना कोर्टा 1215 में Constitution जो britishconstitution है उसमें लिखा गया था। मैग्ना कोर्टा उसे बोलते हैं। जैसे यहाँ पे किसी भी चीज़ के लिए अगर आपको पूरी तरीके से मैग्ना कोर्टा जो वर्ड है वो बोल दिया जाता है कि हम आपको मैग्ना कोर्टा देते हैं। मैग्ना कोर्टा 1215 में लिखा गया था। मैग्ना कोर्टा का मतलब होता है एक बिग लेटर, एक बहुत महान जो पत्र बोला जाता है। ये महान पत्र जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो यूज़ करती थी और उन्होंने यूज़ इंडिया में भी किया था। वे जो मुगल जो यहाँ पे राजा थे उनके ऊपर करते थे। वो क्या होता था कि जैसे ही उन्होंने अपने बात मनवानी होती थी तो किसी को भी अपने फेवर में करने के लिए वो मैग्ना कोर्टा का यूज़ करते थे। मैग्ना कोर्टा का मतलब होता है आपको जिस चीज़ के लिए मैग्ना कोर्टा दिया जा रहा है उस चीज़ के आप मालिक बन चुके हो, ये मैग्ना कोर्टा होता था। फिर बात करते हैं कि जो britishconstitution है वो लिखा क्यों नहीं गया है। देखिए, सबसे पहली बात होती है कि जो Constitution है उसके कुछ बेसिक लॉ हैं, जो जैसे यहाँ पे प्रिंसिपल्स ऑफ पार्लियामेंट, सोवरेनिटी, अगर मतलब बात करें यहाँ पे संप्रभुता यानी कि जो संसद की संप्रभुता है वो, और रूल को लेकर के बात करें या डेमोक्रेसी को लेकर के बात करें, तो ये जो सिस्टम है वहाँ के लोगों ने खुद ही डेवलप कर लिया था। यानी कि वहाँ के लोग हमारे यहाँ के लोगों के अकॉर्डिंग अगर कंपेयर करें तो वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा एडवांस थे, उन्होंने पहले से ही अपने आप को वहाँ पे डेवलप कर लिया था, तो उन्हें ज़्यादा रूल रेगुलेशन बनाने की इतनी ज़्यादा वहाँ पे उन्हें वो चीज़ उन्हें ज़रूरत ही नहीं पड़ी, उन्हें ऑटोमेटिकली वो सारी चीज़ें वहाँ पे मिलती चली गई, तो वहाँ पे ये पॉसिबल ही नहीं हो पाया, इसलिए वहाँ पे वो चीज़ लिखी हुई नहीं है। फिर बात करते हैं बिल ऑफ राइट्स के बारे में। तो बिल ऑफ राइट्स ब्रिटिश में 1689 में आया था, Act of Parliament of England. ये इंग्लैंड का एक पार्लियामेंट के हिसाब से एक एक्ट होता था जो ग्लोरियस रिवॉल्यूशंस के वहाँ पे फॉलो किया गया था। इनकी जो बुरी क्रांति हुई थी उस समय वहाँ पे फॉलो किया गया था, चाहे फंडामेंटल पार्ट इसको माना जाता है। उसके साथ साथ ही बात करते हैं इंग्लैंड में पार्लियामेंट है उसको मदर ऑफ पार्लियामेंट बोलते हैं। आगे चलते हैं britishconstitution में किस किस चीज़ों को किस किस नाम से पुकारते हैं। यहाँ पे जो इंग्लैंड की पार्लियामेंट है उसको मदर ऑफ पार्लियामेंट के नाम से जानते हैं, और साथ साथ में जो इंग्लैंड के Constitution है वो जनरली मैग्ना कोर्टा के नाम से, जैसे ग्रेट मैग्ना कोर्टा, जैसे महान पत्र, ग्रेट लेटर के नाम से या ग्रेट चार्टर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, जो किंग जॉन के समय में वहाँ पे हुआ था। उसके बाद करते हैं कुछ साइलेंट फीचर्स britishconstitution के, यानी कि कुछ वहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक, कुछ उसके नेचर्स को लेकर के, जैसे मोस्टली एक तो अनरिटन यहाँ पे Constitution है, और साथ साथ में यहाँ पे कुछ ऐसे पॉइंट्स है जैसे British constitution is evolutionary, flexible constitution, unitary, parliamentary executive, sovereignty of parliament या रूल ऑफ लॉ या gap between theory and practice. यानी कि अगर यहाँ पे टोटल यहाँ पे अपने Constitution का कंपेयर करें तो कुछ हद तक यहाँ पे थोड़ा सा सिमिलर हो जाता है, क्योंकि आपने देखा वहाँ पे पार्लियामेंट्री सिस्टम है और इंडिया में भी पार्लियामेंट्री ही सिस्टम चलता है। तो वहाँ पे अगर फीचर्स को लेकर बात करते हैं किसी भी चीज़ की Constitution को लेकर के, तो थोड़ा सा यहाँ पे कंपेयर यानी सिमिलैरिटी आपको मिलती है। बस सिमिलैरिटी कहाँ नहीं मिलती है, वो लिखित नहीं है और हमारे यहाँ लिखित है। और लिखित की सबसे बड़ी बात यही है कि क्योंकि यहाँ पे लोग इतने ज़्यादा एडवांस नहीं थे, ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं थे, तो यहाँ पे वो चीज़ें हमें लिखित रूप में रखनी पड़ी। इसके बाद बात करते हैं कि जो ब्रिटेन है उसके अलावा भी, यानी कि यूके के अलावा भी चार ऐसी कंट्री हैं जिनमें अनरिटन Constitution है, जैसे कनाडा है, सऊदी अरेबिया है, न्यूजीलैंड है, इसराइल है। तो इन कंट्री में भी आपको अनरिटन Constitution ही मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे कोई लिखित रूप में ऐसा संविधान उनका नहीं है। अगर आपको britishconstitution से जुड़े हुए उससे रिलेटेड ये फैक्ट, ये फीचर्स आपको अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप शेयर करेंगे तो उसके जो फैक्ट है जो अधिकतर बच्चे नहीं जान पाते हैं उनके बारे में, इसके बारे में उनको भी पता लगेगा। और ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूशंस के बारे में जानने के लिए मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।